ओम शंती मुरुली का तारिक है 10-6-2019 मीटे बच्चे अवगुणों को निकालने का पूरा पुरिशार्थ करो जिस गुण की कमी है उसका पोता मिल रखो गुणों का दान करो तो गुणवान बन जाएंगे प्रश्ण गुणवान बनने के लिए कौन सी पहली पहली श्रीमत मिली हुई है उत्तर मीटे बच्चे गुणवान बनना है तो फस्ट पाइंट किसी की भी देह को मत देखो अपने को आत्मा समझो एक बाप से सुनो एक बाप को देखो मनुष्य मत को नहीं देखो सेकेंड पाइंट देह अभिमान के वश ऐसी कोई एक्टिविटी ना हो जिससे बाप का वाँ ब्राम्मन कुल का नाम बदनाम हो उल्टी चलन वाले गुणवान नहीं बन सकते उन्हें खुल कलंकित कहा जाता है ओम शांती बाप दादा के हाथ में मोतियों के फूल ते बाबा साक्षातकार कराते है ऐसा कुष्पुदार फूल बनने का है बच्चे जानते हैं हम फूल बनेते जरूर गुलाब के फूल मोतियों के फूल भी बनेते अत्वा हीरे भी बनेते अब फिर बन रहे हैं या है सच्छे, आगे तो ते जूटे, जूट ही जूट, सच की रिथी भी नहीं, अभी तुम सच्छे बनते हो, तो फिर सच्छे में सब गुण भी चाहिए, जितने जिन में गुण है, उतना अवरों को भी दान दे, आप समान बना सकते हैं, बाप बच्चों को कहते रहते है बच्चे, पोता मिल रखो, अपने गुणों का, हमारे में कोई अवगुण तो नई है, दैवी गुणों में क्या कमी है, रात को रोज अपना पोता मिल निकालो, दुनिया के मनिश्यों की तो बात ही अलग है, तुम अबी मनिश्य तो नई हो ना, तुम हो ब्रामन, बल मनिश्य तो सब मनिश्य ही है, परन्तु हर एक के गुणों में चलन में फरक पड़ता है, माया के राज्जी में बी कोई-कोई मनिश्य बहुत अच्छे गुणवान होते है, परन्तु बापको तो नहीं जानते, बड़े, religious minded, नरम दिल होते हैं, दुनिया में तो मनिश्यों के गुणों की वेराइटी है, और जब देवता बनते हैं तो दैवी गुण तो सब में हैं, बाकी पढ़ाई के कारण मर्तबे कम हो पड़ते हैं, एक तो पढ़ना है, दूसरा अवगुणों को निकालना है, या तो बच्चे जानते हैं, हम सारी दुनिया से न्यारे हो, यहां या जैसे एक ही ब्राम्मन कुल बैटा हुआ है, शूद्र कुल में हैं, मनिश्य मत, ब्राम्मन कुल में हैं, इश्परिय मत, पहले पहले तुमको बाब का परिच्चे देना ही, तुम बताते हो, फलाना आर्ग्यू करते हैं, बाबा ने समझायाता, लिक दो, हम ब्राम्मन, अत्वा बीके, इश्परिय मत पर तो चलते ही हैं, हम बीके हैं, इश्परिय मत पर तो समझ जाएंगे, इनसे उन्च तो कोई हाई नहीं, उन्चे ते उन्चे बगवान, तो हम उनके बच्चे भी उनकी मत पर हैं, मनिश्परिय मत पर चल, हम देवता बनते हैं, मनिश्य मत बिल्कुल चोड दी हैं, फिर तुम से कोई आर्ग्यू करना सके, कोई कहे, या कहां से सुना, किसने सुनाया है, तुम कहेंगे, हम हैं इश्परिय मत पर, प्रेरना की बात नहीं, बेहत के बाप इश्पर से, हम समझे हुए, बोलो बक्ती मार्ग के शास्त्र, मत पर तो हम बहुत समय चले, अब हमको मिली हैं, इश्परिय मत, तुम बच्चों को बाप की ही महिमा करनी है, पहले पहले बुद्धी में बिटाना है, हम इश्परिय मत पर है, मनिश्य मत पर हम चलते नहीं, सुनते नहीं, इश्पर ने कहा है, here no evil, see no evil, मनिश्य मत, पर नहीं चलो, आत्मा को देखो, शरीर को नहीं देखो, या तो पतित शरीर है, इसको क्या देखने का है, इन आंकों से या नहीं देखो, या शरीर तो पतित का पतित ही है, यहां तो या शरीर को सुदारने नहीं है, और ही पुराने होने हैं, दिन प्रति दिन सुदर्ती है आत्मा, आत्मा ही अविनाश्य है, इसी लिए बाप कहते हैं, see no evil, शरीर को भी नहीं देखना है, देह सहित, देह के जो भी संबंध है, उनको बूल जाना है, आत्मा को देखो, एक परमात्म बाप से सुनो, इसमें ही मेहनत है, तुम फील करते हो, यहां बड़ी सबजेक्ट है, जो होश्यार होंगे, उनको पद भी उतना उन्च मिलेगा, सेकेंड में जीवन मुक्ती मिल सकते हैं, परन्तु अगर पूरा पुर्शार्त नहीं किया तो, फिर सजाये भी बहुत कानी पड़ेगी, तुम बच्चे, अंदों की लाटी बनते हो, बाप का परिच्चे देने के लिए, आत्मा को देका नहीं जाता, जाना जाता है, आत्मा कितनी चोटी है, इस आकाश तत्व में देखो, मनुश्य कितनी जगह लेते हैं, मनुश्य तो आते जाते रहते हैं न, आत्मा कहां आती जाती है क्या, आत्मा की कितनी चोटी सी जगह होगी, विचार की बात है, आत्मा उंका जुन्ड होगा, शरीर के बेंट में आत्मा कितनी चोटी है, वा कितनी तोड़ी जगह लेगी, तुमको तो रहने के लिए बहुत जगह चाहिए, अभी तुम बच्चे विशाल बुद्धी बने हो, बाप नई बाते समझाते हैं, नई दुनिया के लिए, और फिर नया बनाते हैं, बताने वाला भी नया हैं, मनिश्य तो सबसे रहम मांगते रहते हैं, अपने में ताकत नहीं हैं, जो अपने पर रहम करें, तुमको ताकत मिलती हैं, तुमने बाप से वर्सा लिया हैं, और कोई को रहम दिल नहीं कहा जाता हैं, मनिश्यों को कभी देवता नहीं कह सकते, रहम दिल ये कही बाप है, जो मनिश्यों को देवता बनाते हैं, इसी लिए कहते हैं, परम पिता परमात्मा की महिमा अपरम अपार है, उसका पारावार नहीं, अभी तुम जानते हो, उनमें रहम का पारावार नहीं है, बाबा, जो नई दुनिया बनाते हैं, उसमें सब कुछ नया होता है, मनिश्य, पशू पक्षी, सब सतो प्रदान होते हैं, बापने समझाया है, तुम उन्च बनते हो, तो तुमारा फर्नीचर भी, ऐसा उन्च ते उन्च गाया हुआ है, बाप को भी कहते हैं, उन्चे ते उन्चा, जिससे विश्प की बादशाही मिलती हैं, बाप साफ कहते हैं, हम हतेली पर बहिष्ट ले आता हूं, वो लोग हतेली से केसर आदी निकालते हैं, यहां तो पढ़ाई की बात है, यहां है सच्छी पढ़ाई, तुम समझते हो, हम पढ़ रहे हैं, पाटशाला में आये हैं, पाटशाला ये, तुम बहुत कोलो, तो तुमारी एक्टिविटी को देखे, कोई फिर उल्टी चलन चलते है तो, नाम बदनाम करते हैं, देह अभिमान वाले ही, नाम बदनाम करते हैं, देह अभिमान वालों की एक्टिविटी ही अलग होगी, देखेंगे, ऐसी एक्टिविटी है तो, फिर जैसे सब पर कलंक लग जाता है, समशते हैं, इनकी एक्टिविटी में तो, कोई फरक नई है, तो गोया बाप की निंदा कराई ना, टाइम लगता है, सारा दोश उस पर आ जाता है, मैनर्स बहुत अच्छे चाहिए, तुमारे क्यारेक्टर्स बदलने में कितना टाइम लगता है, तुम समझते हो, कोई कोई के क्यारेक्टर्स बहुत अच्छे, फर्स्ट क्लास होते हैं, वहाँ दिकाई भी पड़ेंगे, बाबा एक एक बच्छे को बैट देखते हैं, इनमें क्या कामी हैं, जो निकलनी चाहिए, एक एक की जांच करते हैं, कामिया तो सब में हैं, तो बाब सब को देखते रहते हैं, रिसल्ट देखते रहते हैं, बाब का तो बच्छों पर लव रहता है न, जानते हैं, इनमें यहां कामी हैं, इस कारण यहां इतना उन्च पद पा नहीं सकेंगे, अगर कामिया नहीं निकली, तो बड़ा मुश्किल है, देखने से ही मालुम पड़ जाता है, यहां तो जानते हैं, अभी टाइम पड़ा है, एक-एक की जांच करते, बाब की नजर एक-एक के गुणों पर पड़ेगी, पूछेंगे, तुमारे में कोई अवगुण तो नहीं है, बाबा के आगे तो सच बता देते हैं, कोई-कोई को देह अभिमान रहता है तो नहीं बताते हैं, बाब तो कहते रहते हैं, आपे ही जो करे सो देवता, कहने से करे वा मनुश्य, जो कहने से भी ना करे वा असुर, बाबा कहते रहते हैं, जो भी कामिया हैं, इस जनम की वहां बाब के आगे आपे ही बताओ, बाबा तो सबको कह देते हैं, कामिया सर्जन को बतानी चाहिए, शरीर की बीमारी नहीं, अंदर की बीमारी बतानी हैं, तुमारे पास अंदर में क्या-क्या असुरी क्यालात रहते हैं, तो इस पर बाबा समझाएंगे, इस हालत में तुम इतना उन्च पद नहीं पा सकेंगे, जब तक अवगुण निकले, अवगुण बहुत निंदा कराते हैं, मनिश्यों को वहम पढ़ता हैं, बगवान इनको पढ़ाते हैं, बगवान तो नामरूप से न्यारा है, सर्वव्यापी हैं, वहां कैसे इनको पढ़ाएंगे? इनकी चलन कैसी है, या तो बाप जानते है, तुमारे गुण कैसे फस्ट क्लास होने चाहिए? अवगुण चिपा देंगे, तो कोई को इतना तीर नहीं लगेगा, इसलिए जितना हो सके, अपने में अवगुण जो है, उनको निकालते जावो, नोट करो, हमारे में या या कामी है, तो दिल अंदर में कायेगी, गाटा पढ़ता है, तो दिल काती है, व्यापारी लोग अपना काता रोज निकालते हैं, आज कितना फाइदा हुआ? रोज का काता देखते हैं या बापी कहते हैं रोज अपनी चाल देखो नहीं तो अपना नुकसान कर देंगे बाप की इज़त गवा देंगे गुरु की निंदा कराने वाले तवर ना पाए देह अभिमानी तवर नहीं पास सकते देही अभिमानी अच्छी तवर पाएंगे देही अभिमानी बनने के लिए ही सब पुरशार्त करते हैं दिन प्रति दिन सुदर्ते जाते हैं देह अभिमान से जो कर्तव्य होते हैं उनको काटते रहना है देह अभिमान से पाप जरूर होता है इसलिए देही अभिमानी बनते रहो या तो समझ सकते हो जनम ते ही राजा कोई होता नहीं देही अभिमानी बनने में टैम तो लगता है न या भी तुम समझते हो अभी हमको वापिस जाना है बाबा के पास बच्छे आते हैं कोई छे मास बाद आते हैं कोई आट मास बाद भी आते हैं तो बाबा देखते हैं इतने समय में क्या उन्नती हुई है दिन प्रति दिन कुछ सुदर्ते रहते हैं या कुछ दाल में काला हैं कोई चलते चलते पढाई चोड़ देते हैं बाबा कहते हैं या क्या बगवान तुमको पढाते हैं बगवान बगवती बनाने, ऐसी पड़ाई तुम चोड़ देते हो, अरे, वर्ल्ड गार्ड फादर पड़ाते हैं, इसमें आपसेंट, माया कितनी प्रबल है, फर्स्ट क्लास पड़ाई से तुमारा मुख मोड देती है, बहुत है जो चलते रहते हैं, फिर पड़ाई को लात मार देते हैं, या तो तुम समशते हो, अब हमारा मुँ है स्वर्ग तरफ, लात है नरक तरफ, तुम हो संगम युगी ब्राम्मन, या पुरानी रावन की दुनिया है, हम वाया शांतिदाम, सुकदाम तरफ जाएंगे, बच्चों को, यही याद रखना पड़े, टाइम बहुत कम है, कल भी शरीर चूट सकता है, बाप की याद नहीं होगी, तो फिर अंतकाल, जो स्त्री सिमिरे, बाबा समझाते तो बहुत है, या सब गुप्त बाते हैं, नालिज भी गुप्त है, या भी जानते हैं, कल्प पहले, जिसने जितना पुर्शार्थ किया है, वही कर रहे है, ड्रामा अनुसार, बाप पी कल्प पहले मुआफिक समझाते रहते हैं, इसमें फरक नहीं पड़ सकता, बाप को याद करते रहो, तो तुमारे विकर्म विनाश होते जाए, सज्जा नहीं कानी चाहिए, बाप के सामने सज्जाये बैट काएंगे, तो बाप क्या कहेंगे, तुमने साक्षातकार भी किये हैं, उस समय माफ नहीं कर सकते, इन द्वारा बाप पड़ाते हैं, तो इनका ही साक्षातकार होगा, इन द्वारा वहाँ भी समझाते रहेंगे, तुमारे या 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 पाप हुए हैं, तुमने या या किया, फिर उस समय बहुत रोएंगे, चिलाएंगे, अफसोस भी करेंगे, बिगर साक्षातकार सज्जा देना सके, कहेंगे, तुमको इतना पड़ाते थे, फिर ऐसे ऐसे काम किये, तुम भी समझते हो, रावन की मतपर हमने इतने पाप किये हैं, पुझ्ज से पूझारी बन पड़े हैं, बाप को सर्वव्यापी कहते आये, या तो पहले नंबर की इंसल्ट है, इसका हिसाब किताब भी बहुत है, बाप उलहना देते हैं, तुमने अपने को कैसे चमाट मारी हैं, बारतवासी ही कितना गिरे हैं, बाप आकर समझाते हैं, अभी तुमको कितनी समझ मिली हैं, सो भी नंबरवार समझते हैं, ड्रामा अनुसार, आगे भी ऐसे ही, इस समय तक के क्लास की या रिजल्ट थी, बाप बताएंगे तो सही न, तो बच्चे अपनी उन्नती करते रहे, माया ऐसी है, जो देही अभिमानी रहने नहीं देती, यहां बड़ी सबजेक्ट है, अपने को आत्मा समझ, बाप को याद करो तो, बाप बस्म हो जाएं, अच्छा, मीटे मीटे सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप तादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते, हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप तादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग नमस्ते नमस्ते नमस्ते, दारणा के लिए मुक्य सार, फस्ट पाइंट, देह अभिमान में आने से पाप जरूर होते हैं, द ज़ूर नहीं मिल सकती। इसलिए देही अभिमानी बनने का पूरा पुरुशार्त करना है। कोई भी कर्म बाप की निंदा कराने वाला ना पूर। Second point, अंदर की बीमारिया बाप को सच सच बतानी है। अवगुण चिपाने नई है। अपनी जांच करनी है कि मेरे में क्या-क्या अवगुण है। पडाई से स्वयम को गुणवान बनाना है। वरदान, पवरफुल ब्रेक द्वारा सेकेंड में नेगेटिव को पाजिटिव में परिवर्तन करने वाले स्वय परिवर्तक बवा। जब नेगेटिव अत्वा व्यर्त संकल्प चलते हैं तो उसकी गती बहुत फास्ट होती है। फास्ट गती के समय पवरफुल ब्रेक लगाकर परिवर्तन करने का अभ्यास चाहिए। वैसे भी जब पहाडी पर चड़ते हैं तो पहले ब्रेक को चेक करते हैं। आप अपनी उन्ची स्तिती बनाने के लिए संकल्पों को सेकेंड में ब्रेक देने का अभ्यास बढ़ावो। जब अपने संकल्प वासंसकार एक सेकेंड में नेगेटिव से पाजिटिव में परिवर्तन कर लेंगे। तब स्वा परिवर्तन से विश्प परिवर्तन का कारिय संपन्न होगा श्लोगन स्वा प्रती और सर्व आत्माओं के प्रती स्रेश्ट परिवर्तन की शक्ती को कारिय में लाने वाले है सच्छे कर्म योगी है अच्छा ओम शांती